नमस्कार, स्वागत है आप सभी का द Indian Economist में। तो आज हम चर्चा करने जा रहे हैं sixth India international science festival के बारे में और उसके साथ इंटरलिंक्ड जो भी जुड़े हुए टॉपिक्स हैं उनके ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली बात कि न्यूज़ में क्यों है कि अभी हाल ही में जो हमारे union minister of science and technology हैं डॉक्टर हर्षवर्धन जी, इन्होंने सिक्स्थ IISF का जो यहाँ पर फेस्टिवल है इसको लॉन्च किया है। तो आप मुझे बताइए कि इसका वेन्यू कहाँ पर है इस बार। तो आगे जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है इस फेस्टिवल का थीम, जो कि क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तो थीम क्या है? थीम है science for self reliant India and global welfare. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है थीम के रिगार्डिंग भी जो है क्वेश्चन प्रीलिम्स में, जहाँ किसी और यहाँ पर अगर आप एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो वहाँ पर भी थीम के बारे में क्वेश्चन जो है पूछा जा सकता है। तो IISF है क्या? तो ये एक तरह का प्लेटफॉर्म है जो यंग साइंटिस्ट, स्टूडेंट्स, टेक्नोक्रेट्स जो होते हैं उनको यहाँ पर इकट्ठे बुलाया जाता है। वहाँ पर आके किसी भी मेजर इशू के ऊपर जहाँ पर साइंस को ज़रूरत होती है कि उसकी सॉल्यूशंस निकालें, तो उसके ऊपर जो है यहाँ पर आइडियाज़ जो है, नॉलेज जो है एक्सचेंज की जाती है, डिस्कशंस की जाती हैं और कोशिश की जाती है कि कोई कंस्ट्रक्टिव सोल्यूशन जो है किसी भी प्रॉब्लम का वो निकाल कर जो है सामने लाया जाए। तो इस बार के लिए जो ये साइंस फेस्टिवल हुआ है तो वहाँ पर एक कंक्लेव भी करवाया गया, conclave on assistive technologies and दिव्यांगजन। जो लोग दिव्यांग होते हैं तो उनके लिए क्या हम सॉल्यूशंस निकालें, वो भी सोसाइटी में जैसे एक नॉर्मल इंसान जैसे सर्वाइव करता है, जैसे घूम फिर सकता है, तो जैसे असेस कर सकता है हर एक जगह, तो वैसे जो डिसेबिलिटीज़ से जो यहाँ पर लोग प्रभावित होते हैं तो वो भी बिल्कुल उन्हीं की तरह असेस कर सकें, तो उसके लिए क्या सॉल्यूशंस निकाले जाएं। तो उसके लिए ये सेकंड एडिशन हुआ है इस कंक्लेव का। तो इसका जो थीम था वो भी था empowering Divyangjan through science, technology and innovations for self reliance. तो इस जो फेस्टिवल में जो इशू डिस्कस किया गया तो यही था दिव्यांगजन, जो इसका यहाँ पर सेकंड कंक्लेव हुआ, तो इसके सॉल्यूशंस यहाँ पर जो था उसके बारे में नॉलेज और आइडियाज़ जो थे शेयर किए गए। और और इस इवेंट को जो इनाग्रेट किया था वो किया था union minister for social justice and empowerment Shri Thawar Chand Gehlot ji. तो ये दो दिन का यहाँ पर ये प्रोग्राम होता है। तो यहाँ पर भी एक कॉमन प्लेटफॉर्म यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है कि यहाँ पर सॉल्यूशंस को यहाँ पर डिस्कस किया जाए और साथ ही साथ जो है जो एग्जिस्टिंग प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जो यहाँ पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो असिस्टिव टूल्स या टेक्नोलॉजीज में या टेक्निक्स में जिस तरह की भी प्रॉब्लम्स आ रही है उनके यहाँ पर प्रोएक्टिव रिसर्च भी की जाए उसके ऊपर, तो इसके ऊपर भी फोकस किया गया। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पर दिव्यांगजन जो लोग हैं वहाँ पर किसी भी बिल्डिंग में अगर वो रहना चाहते हैं तो ईजिली असेस कर सके, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं और कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स उनके सामने आती हैं और उनका सोल्यूशंस हम कैसे निकालें। तो उनके लिए हमने यहाँ पर self reliant R and D ecosystem जो है हमें डेवलप करना होगा, ताकि जो कि जो, जो दिव्यांगजन है उनको हम एम्पावर कर सके और बिल्कुल वैसी ही पावर दे सके जैसे एक नॉर्मल इंसान की होती है एक सोसाइटी में।
और इसी के संदर्भ में हम आगे बात करने जा रहे हैं तो इसलिए भारत सरकार ने एक कैंपेन चलाया है, एक अभियान चलाया जिसको हम बोलते हैं Sugamya Bharat Abhiyan और असेसिबल इंडिया कैंपेन। तो इसके तहत ये एक नेशन वाइड कैंपेन चलाया गया था by the department of empowerment of persons and persons with disabilities under the ministry of social justice and empowerment. तो यहाँ पर भी यही कोशिश की गई थी जो यहाँ पर आम जो सिटीजन्स हैं, जो डिसेबिलिटी से प्रभावित है, उनको असेसिबिलिटी मिल सके नॉर्मल पब्लिक दफ्तरों में या फिर बिल्डिंग्स में, कहीं पर भी जैसे एक नॉर्मल इंसान आता है, बिल्कुल उन्हीं के हिसाब से आज़ादी से जो है यहाँ पर वो घूम सके। और आगे हम बात करने जा रहे हैं कि जो असेसिबल इंडिया कैंपेन के तहत जो की कंपोनेंट्स अपनाए गए तो उसमें सबसे पहले था कि बिल्ट एनवायरनमेंट असेसिबिलिटी। तो इस यहाँ पर मुद्दे के अंतर्गत यहाँ पर इस कैंपेन में फ़िज़िकल एनवायरनमेंट जो था उसको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया हर एक के लिए। तो यहाँ पर जो भी मेजर्स जो यहाँ पर ज़रूरी थे कि जहाँ पर जिस तरह के भी ऑब्स्टेकल्स आते हैं आम दिव्यांगजन को, फॉर एग्जांपल अगर किसी स्कूल में विजिट करना है या मेडिकल फैसिलिटीज़ चाहिए या वर्क प्लेसेस पे घूमना है, आउटडोर फैसिलिटीज़ चाहिए, तो उसके लिए जिस तरह के भी ऑब्स्टेकल्स आते हैं उनको यहाँ पर रिमूव किया जाए दिव्यांगजन के लिए और वो भी जो है जो है मूव कर सके और आज़ादी से जिस तरह की भी फैसिलिटी लेना चाहते हैं वो उसको अप्रोच कर सके। और दूसरा है यहाँ पर transportation system accessibility. For example जैसे आम इंसान उसके पास ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी होती है तो बिल्कुल उसी तरह अगर आपने देखा होगा जैसे बसेस चलती हैं या ट्रेन चलती हैं तो वहाँ पर कुछ सीट्स जो हैं रिजर्व रखी होती हैं फॉर डिसेबल्ड पीपल। तो ये सरकार की तरफ से यहाँ पर जो है ना ये रूल्स बनाए जाते हैं कि कुछ ना कुछ सीट्स जो है खाली रखी जाएँगी जहाँ पर जो है दिव्यांगजन जो है बैठेंगे। और रेलवे का आप डिब्बा देखोगे तो उसमें एक अलग सा सेक्शन बनाया होता है और उसका जो सीट होता है वो भी काफ़ी बड़ी बनाई होती है ताकि जो कि जो डिसेबल्ड पीपल हैं सिर्फ वही उसमें चढ़े। लेकिन आमतौर पर होता क्या है जब वो डिब्बा खाली दिखता है तो आम लोग जो है वो भी उसमें चढ़ जाते हैं। ओके, तो यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर फैसिलिटी जो है प्रोवाइड की जाती है ताकि कि ट्रांसपोर्टेशन में मतलब अगर किसी एक जगह से दूसरी जगह दूसरी जगह पर भी किसी ने जाना है किसी डिसेबल्ड पर्सन ने तो आराम से जा सके और उसकी डिग्निटी को कोई किसी तरह की हानि ना पहुँचे। और तीसरा यहाँ पर बात करने जा रहे हैं information and communication ecosystem accessibility. तो जैसे आम इंसान के पास यहाँ पर असेस करने की आज़ादी है कि इंफॉर्मेशन को या कम्युनिकेशन को, बिल्कुल उसी तरह से एक डिसेबल्ड पर्सन को भी यहाँ पर आज़ादी पहुँचे और वो भी बिल्कुल सेम लेवल पर जो है इंफॉर्मेशन गेन कर सके। तो इसलिए यहाँ पर फॉर एग्जांपल अगर कोई भी डिसेबल्ड पीपल, कोई भी यहाँ पर दिव्यांगजन जो है किसी चीज़ का प्राइस टैग जानना चाहता है, पढ़ना चाहता है या किसी हॉल में यहाँ पर एंटर करना चाहता है, जहाँ पार्टिसिपेट करना चाहता है किसी इवेंट में, जहाँ फिर कोई पैम्फलेट रीड करना चाहता है रिगार्डिंग, जहाँ फिर कोई हेल्थ केयर इन्फॉर्मेशन जानना चाहता है या ट्रेन टाइम टेबल को अंडरस्टैंड करना चाहता है, तो उसके लिए यहाँ पर उसको इस तरीके का फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाए कि ताकि कि वो इन सब चीज़ों को आम इंसान की तरह असेस कर सके। फॉर एग्जांपल अगर कोई किसी वेब पेज को भी असेस करना चाहता है तो वो कर सके।
उसके लिए जो भी यहाँ पर बैरियर्स आते हैं उनको हटा दिया जाए और उनको यहाँ पर उनके एक रास्ता जो है प्रोवाइड किया जाए। तो इस यहाँ पर एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन का यहाँ पर यही मकसद था और उसने यहाँ पर सारे मेजर्स निकाले जो भी यहाँ पर सोसाइटल बैरियर्स आते थे। इंफ्रास्ट्रक्चर मायने में जहाँ इनएसेसिबल फॉर्मेट कोई होता था कि अगर कोई पढ़ ही नहीं सकता तो उस फॉर्मेट को चेंज किया गया ता जो कि यहाँ पर इंफॉर्मेशन जो है वो डेली लाइफ की वो मिलती रहे दिव्यांगजन को भी। तो फॉर एग्जांपल जैसे कोई अगर आँखों से दिव्यांग है मतलब आँखों से अंधा है तो फॉर एग्जांपल उनके लिए यहाँ पर क्या किया जाता है कि पढ़ने के लिए उनको हाथ का टच करवाया जाता है, अल्फ़ाबेट्स लिखे होते हैं, फिर उनको यहाँ पर समझ आती है कि यहाँ पर ए क्या, ए की क्या साइज़ होता है, क्या डिज़ाइन होता है, बी का डिज़ाइन क्या होता है, इस तरीके से उनको भी इंटेंशन होती है। और साथ ही साथ जो यहाँ पर फिजिकली हैंडीकैप्ड होते हैं, जिनका बाजू नहीं है या कोई टांग नहीं है, तो उनको भी यहाँ पर असेसिबिलिटी हो, अगर किसी का हाथ ही नहीं है तो वो यहाँ पर फिर वो कीबोर्ड कैसे चलाएगा, तो उसके लिए उसको भी यहाँ पर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करनी होगी। और आगे हम बात करते हैं टारगेट्स की। एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन का टारगेट क्या था, तो यहाँ पर चाहिए था कि 50 परसेंट एटलीस्ट जितनी भी गवर्नमेंट बिल्डिंग्स हैं नेशनल कैपिटल की और जितनी भी स्टेट कैपिटल उनकी, तो यहाँ पर वहाँ पर फुली असेस कर सके पर्सन जहाँ पर डिसेबिलिटी उनको यहाँ पर है। ये था अप टू जुलाई 2018, लेकिन ये काफ़ी एक्सटेंड होता रहा। यहाँ पर 50 परसेंट तक भी यहाँ पर असेसिबल हम नहीं प्रोवाइड कर सके 2018 तक। इसके अलावा यहाँ पर जो ऑडिट था तो 50 percent of all government buildings and converting them into full accessible buildings in 10 most important cities towns of all the states, यहाँ पर भी जुलाई 2019 तक का था, लेकिन ये नहीं हो पाया। अभी भी इसके ऊपर जो है अभी काम चल रहा है। और आखिर में हम यहाँ पर बात करेंगे UN convention on the rights of persons with disabilities. So यहाँ पर भी इंडिया इसका सिग्नेटरी है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। सो इस यूएन कन्वेंशन का इंडिया सिग्नेटरी है, जिस जिसका भी इंडिया सिग्नेटरी होगा तो इंडिया यहाँ पर चाहता है कि उसमें मैं अच्छा काम करके दिखाऊं। कोई भी कंट्री अगर किसी कन्वेंशन में सिग्नेटरी होता है, साइन करता है, तो उसका मंशा यही होती है कि मैं बाकी नेशन से सीखूं कि वो इस फील्ड में कैसा काम कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं, फिर उसी हिसाब से मैं एक्सपीरियंस लूं और अपने देश में भी उस यहाँ पर उस प्रॉब्लम को सही करने की कोशिश करूं। तो यहाँ पर बहुत सारी कन्वेंशंस ऐसी हैं जो भारत ने साइन की नहीं है। ओके, बहुत सारी कन्वेंशंस ऐसी होती हैं जो वैसी पड़ी रहती हैं और नेशन साइन करते हैं, जिनको ज़रूरत होती है मतलब वही उस कन्वेंशन को साइन करने के लिए जाता है। तो भारत भी हर एक कन्वेंशन को साइन नहीं कर लेता, भारत यहाँ पर भी चुनिंदा कन्वेंशन को साइन करके चलता है। और यहाँ पर यूएन कन्वेंशन और the rights of persons with disabilities उनमें से एक है। और इसका जो आर्टिकल नाइन है वो यहाँ पर बताता है कि यहाँ पर जो भी यहाँ पर सिग्नेटरी गवर्नमेंट्स हैं इस यूएन कन्वेंशन की, अब उनकी ये जिम्मेदारी है कि यहाँ पर मेजर्स फाइंड आउट करें, इंश्योर करें कि जो भी पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ यहाँ पर हैं उनको असेस हो, किसी भी तरह की वो यहाँ पर फिजिकल एनवायरनमेंट यहाँ पर असेस करना चाहते हैं या ट्रांसपोर्टेशन जो उसको फैसिलिटेट करना चाहते हैं, या इसके अलावा इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन की बात करो, इसके अलावा टेक्नोलॉजी या सिस्टम्स की बात करो, मतलब कि हर एक चीज़ को अप्रोच वो कर सकें जैसे एक आम इंसान करता है, तो उनको भी वैसे ही सर्विसेज ओपन मिले जैसे आम पब्लिक को यहाँ पर मिलती हैं, बहुत urban and in the rural areas. तो यहाँ पर बेसिकली ये कहता है आर्टिकल 9। तो यहाँ पर जो मूल निचोड़ निकल कर आता है वही आता है कि जो आम जन लोग हैं, जो जिनके पास हाथ नहीं है, बाजू नहीं है, जहाँ पर कोई टांग नहीं है, फिजिकली हैंडीकैप्ड है, उनको भी बिल्कुल असेस जो है आम जन जीवन का मिले जैसे एक आम नागरिक को मिलता है। तो ये था पूरा का पूरा सिनेरियो। यहाँ पर हमने डिस्कस किया जो की कंपोनेंट्स थे, सॉरी जो यहाँ पर ज़रूरी चीज़ें थी IISF की, और जो की कंपोनेंट्स थे यहाँ पर एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन की, सब सब चीज़ें यहाँ पर जो भी डिस्कस हुई हैं सारी की सारी इंपॉर्टेंट हैं। तो I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा, तो कृपया लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।